अपने विवाद भरे बयानों से हमेशा चर्चा में रहने वाली MadhyaPradesh Bhopal सीट से लोकसभा सांसद Pragya Thakur ने एक बार फिर से Congress पर जमकर निशाना साधा है। दरअसल Pragya Thakur ने राहुल गांधी ने जो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में और लंदन में जो बयान दिए हैं भारतीय जनता पार्टी पर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर जो निशाना साधा था, उसका पलटवार किया है। और इस विषय पर ज़्यादा बातचीत के लिए हमारे साथ Congress के नेता Jagdish Sharma मौजूद हैं। जगदीश जी, देखिए, Pragya Thakur ने एक ऐसा बयान दिया है जिससे विवाद खड़ा होता हुआ दिखाई दे रहा है। उन्होंने कहा है कि राहुल गांधी जिस तरीके से बयान दे रहे हैं विदेश की धरती पर, राहुल गांधी को देश से निकालकर बाहर फेंक देना चाहिए। कैसे देखते हैं?
भाई, बड़े शर्म की बात है, कह कौन रहा सवाल ये है। वो Pragya Thakur जिसके बारे में देश जानता है, जिनका एक ही काम है हिंदू मुसलमान की राजनीति करना, अपनों को लड़ाना। और मैं समझता हूँ राहुल गांधी की तो जूती के बराबर भी नहीं है Pragya Thakur. राहुल गांधी के पिता को, दादी को और उनके कामों को याद करो। उनकी माता की जो बात करते हैं, उनकी माता भी बारह साल देश पर राज कर, देश को बनाया, देश को बेचा नहीं। जिस देश को ये लोग घूम घूम कर बेच रहे हैं, वो सोनिया गांधी, राजीव गांधी, नेहरू जी, इंदिरा गांधी, उन्हीं सभी का बनाया देश है। बड़ा दुख होता है ये राजनीति के लिए, सत्ता के लिए किस कदर गिर जाएंगे, कहाँ देश को ले जाएंगे। कभी-कभी टीवी देखते हैं तो डर लगता है, न्यूज़ चैनल देखते हैं डर लगता है कि देश को वापस उन्नीस सौ सैंतालीस में ले जा रहे हैं, वह हिंदू मुसलमान, वही हिंदू मुसलमान। अरे जनता से के वादों पर काम करोगे तो हम भी आपका सम्मान करेंगे, देश भी आपका सम्मान करेगा। आप देश को टुकड़े टुकड़े मत करो, देश को तोड़ मत। ये देश बड़ी मेहनत से सरदार भगत सिंह ने, चंद्रशेखर आजाद ने, महात्मा गांधी जैसे महापुरुषों ने बनाया, सरदार पटेल ने, सुभाष चंद्र बोस का देश है। इस देश को अपने ही हाल पे रहने दो, अच्छा होगा। ये लोग सत्ता के लिए कुछ भी कर सकते हैं, कर रहे हैं।
तो फेंकने के लिए कह रहे हैं बाहर।
भाई फेंक सकते हैं इनके हाथ में। जब ईडी, सीबीआई सुबह शाम हर आदमी पे चल रही है, बुलडोजर चल रहे हैं, एक ऐसा माहौल बना गया अफरा तफरी का, ऐसे लग देश में कायदे कानून नहीं है। वो लोग सत्ता में आगे हैं जो अंग्रेजों के जूते साफ करा करते, जो अंग्रेजों का साथ दिया करते, जो हमारे क्रांतिकारी वीरों की मुखबरी करके मरवाया करते, इन्हीं के पूर्वज थे वो। तो अब भी यही वही काम कर रहे हैं, और जब भी काम कर रहे थे, जब भी फूट डालो और शासन कर रहे थे, आज भी फूट डालो और शासन कर रहे हैं।
आपने सोनिया गांधी की बात करी, जवाहरलाल नेहरू की बात करी, तो Pragya Thakur ने एक बयान और दिया है। उन्होंने फिर से तंज कसा राहुल गांधी पे और कहा कि चाणक्य का उन्होंने उदाहरण दिया। चाणक्य ने कहा था कि विदेशी महिला से उत्पन्न पुत्र कभी भी देशभक्त नहीं हो सकता। राहुल गांधी ने इस कथन को सच कर दिया है। ठाकुर ने यह भी कहा है कि हमारे भारत के नहीं हो, हमने मान लिया, क्योंकि जो आपकी माता जी हैं वो इटली की है। कैसे देखते हो?
भाई ये लोग ना तो हिंदू धर्म को मानते, ना किसी धर्म को मानते, धर्मों को लड़वाना जानते हैं। इससे कोई ये पूछे, राजीव गांधी भारत के बेटे थे और भारत के बेटे तो घर में तो शादी करनी नहीं थी, बाहर से अपनी बहू लिया तो हमारी बहन बेटी और हमारी माँ हो गई वो। और एक माँ का अपमान ये लोग क्या समझे, जो अपनी माँ के नहीं, अपने घर के नहीं, अपने परिवार के नहीं, अपने भाइयों के नहीं, ये तो इसी तरह है। इनका काम है इस देश को बर्बाद करना और ये बख-, बखूबी से इस काम को कर रहे हैं।
आने वाले समय में हर आदमी तरसेगा कि उनकी भूल कमल का फूल कितनी बड़ी साबित होगी, ये पूरा देश देख रहा है।
ठीक है सर, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बातचीत करने के लिए। तो आपने देखा हमारे साथ बातचीत करने के लिए और Congress का पक्ष रखने के लिए थे हमारे साथ Congress के नेता Jagdish Sharma. कैमरा पर्सन विशाल के साथ Ujjwal Kumar, J K twenty four seven news, Delhi.